हेलो प्यारे बच्चों, आई होप बहुत बढ़िया हो गया आप लोग। तो तुम्हारा स्वागत है फिर से एक बार Chemistry के ऑनलाइन लेक्चर में। आज हम बात करने वाले हैं सूडो First Order Reaction की। पिछले लेक्चर में हमने बात करी थी ग्राफिकल और इनिशियल रेट मेथड की। हमने देख लिया था कि हम ऑर्डर ऑफ रिएक्शन या तुम्हारा रेट कांस्टेंट या फिर रेट लॉ वगैरह को हम किस तरह से निकाल सकते हैं। ठीक है, आज हम बात करने वाले हैं सूडो First Order Reaction की। सूडो मतलब मीन्स बच्चों फॉल्स, फेक, झूठी, है ना, कि झूठ, है ना, कि like false First Order Reaction, या फिर यूँ बोलो झूठी First Order Reaction. झूठी First Order Reaction से बच्चों क्या मतलब है? देखो बच्चों, कुछ रिएक्शन होती तो ऐसी हैं जो हमें लगती सेकंड ऑर्डर है, बट इन रियलिटी वो होती कैसी हैं, First Order Reaction। तो देखो हमने इसको डिफाइन कर दिया, reaction which doesn't looks like first order but in real they are of first order. कैसी रिएक्शन जो फर्स्ट ऑर्डर की तरह लगती तो नहीं है बट होती हैं। तो बच्चों actually pseudo First Order Reaction में होता क्या, कोई भी सेकंड ऑर्डर रिएक्शन होती है ना, अगर हम उसके अंदर कुछ सर्टेन कंडीशन लगा दें, कुछ फिक्स कंडीशन लगा दें, तो सेकंड ऑर्डर रिएक्शन किसकी तरह बिहेव करने लगती है बच्चों, First Order Reaction की तरह। ये बच्चों कब होता है सूडो First Order Reaction का केस कब होता है कि मान लो कोई सेकंड ऑर्डर रिएक्शन है, तुम्हें हमने सर्टेन कोई कंडीशन लगा दी, कोई फिक्स कंडीशन लगा दी, कोई बहुत ज़्यादा कंसनट्रेशन बढ़ा दिया, कुछ कर दिया, तो उस केस में उस सेकंड ऑर्डर रिएक्शन बच्चों किसकी तरह बिहेव करने लगती है, First Order Reaction की तरह। उसी को क्या बोलते हैं बच्चों, सूडो First Order Reaction। जो दिखती तो सेकंड ऑर्डर की तरह है बट होती कैसी है, First Order Reaction। तो देखो बच्चों, reaction are pseudo first order when there is one reactant in excess amount. बच्चों कोई भी रिएक्शन, कोई भी second order reaction pseudo First Order Reaction कब होती है, जब दो रिएक्टेंट में से एक रिएक्टेंट बहुत ज़्यादा एक्सेस में हो। बहुत ज़्यादा एक्सेस में होगा तो उसके ऊपर रेट डिपेंड ही नहीं करेगा। देखो एग्जांपल से समझते हैं, तुम्हें क्लियर होगा। हमने एग्जांपल पहला उठा लिया हाइड्रोलिसिस ऑफ एस्टर, यानी कि एस्टर का तोड़ना। हाइड्रोलिसिस मतलब लिसिस मतलब तोड़ना, हाइड्रो मतलब पानी, तो एस्टर का तोड़ना विद द हेल्प ऑफ पानी। ठीक है, तो जैसे ही हमने एस्टर को पानी से तोड़ा होता है एस्टर, तुमने इलेवंथ में पढ़ा होगा। तो बच्चों जैसे हमने एस्टर को पानी में तोड़ा तो हमें एसिटिक एसिड और अल्कोहल मिला। ठीक है, तो बच्चों देखो मान लो टाइम ज़ीरो पे इसकी कंसंट्रेशन थी दस एसिड इसकी एस्टर की, और पानी की कंसंट्रेशन थी थाउजेंड सपोज करो। ठीक है, अब बच्चों मान लो दस मिनट हो गए, इसमें से एक टूटा, इसमें से एक टूटा, इधर एक एक फॉर्म हुआ है, इसमें से दस के नौ गए, इधर एक हज़ार में से नौ नौ सौ निन्यानवे रहे, यानी कि ऑलमोस्ट कंसनट्रेशन कॉन्स्टेंट रही, इतना ज़्यादा चेंज नहीं हुआ। तो बच्चों अब रेट इस पर डिपेंड नहीं करेगा। क्यों नहीं करेगा, क्यों? क्योंकि देखो इसकी कंसनट्रेशन ऑलमोस्ट कांस्टेंट है, इतना ज़्यादा चेंज नहीं हुआ ना कि अगर हज़ार के कंपेरिजन में देखें, मान लो इधर एक हज़ार एक लाख कंसनट्रेशन हो जाती, उसमें से एक घटता तो क्या कुछ चेंज होता? नहीं, यानी कि कांस्टेंट सा रहता है एक रिएक्टेंट का मामला, है ना। ठीक है बच्चों, जब भी कोई रिएक्टेंट एक्सेस में हो तो उसको हम सॉल्वेंट भी बोल देते हैं। ठीक है, तो बच्चों सॉल्वेंट के केस में जब भी किसी रिएक्शन के अंदर सॉल्वेंट हम यूज़ कर रहे हों तो उस केस में हम बोल देते हैं कि हाँ सूडो First Order Reaction है। क्यों? क्योंकि रेट सॉल्वेंट पे डिपेंड नहीं कर रहा। तो बच्चों देखो इसका रेट लो अगर हम निकालें तो रेट इसका क्या होना चाहिए, rate is equal to K C H three C O C two H five की पावर वन एच टू ओ की पावर वन, है ना, ऑर्डर दोनों का वन वन, मान लो एलिमेंट्री रिएक्शन है ना। बच्चों देखो एच टू की कंसनट्रेशन कैसी है, ऑलमोस्ट कॉन्स्टेंट, ऑलमोस्ट कॉन्स्टेंट है।
कि चेंज नहीं हो रही है ना, ऑलमोस्ट कांस्टेंट है, ठीक है। तो बच्चों ऑलमोस्ट कांस्टेंट है, ये भी कांस्टेंट, ये भी कांस्टेंट। तो बच्चों हम इन दोनों कांस्टेंट को एक नया कांस्टेंट लिख दें, इनको हमने क्या लिख दिया, K dash, K K into में एच टू ओ को हमने क्या लिख दिया, के डैश। क्यों? क्योंकि दोनों कांस्टेंट है तो हमने इसको एक नया कांस्टेंट नाम दे दिया के डैश। बच्चों इधर से रेट क्या आ गया हमारा सूडो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन का, rate is equal to K dash C H three C O C two H five, ठीक है। तो कुछ इस तरह से होनी तो सेकंड ऑर्डर रिएक्शन थी, बट क्यों? क्योंकि ये एच टू हमारा बहुत ज़्यादा एक्सेस में है, या यूँ बोल लो सॉल्वेंट की तरह काम कर रहा है। तो इधर से हमारा रेट क्या हो गया, सिर्फ और सिर्फ इस पर एस्टर पे ही डिपेंड कर रहा है। तो ये तो ये हो गया हमारा rate of pseudo first order reaction. इसी तरह से एक दूसरा एग्जांपल देख लेते हैं, इन्वर्जन ऑफ केन शुगर, ठीक है। तो बच्चों एक केन शुगर है, सुक्रोज को हमने जैसे ही पानी में डाला तो एक इसमें टूट गया ग्लूकोज और फ्रक्टोज में, ये भी एच टू ओ एक्सेस में है, ठीक है। इस पर हमारा डिपेंड नहीं करेगा रेट, तो इधर से हमारा रेट क्या आ गया, rate is equal to K C twelve H twenty two O eleven, ठीक है। इस पानी पे रेट डिपेंड ही नहीं कर रहा, बस सुक्रोज की कंसनट्रेशन पे ही डिपेंड कर रहा है। कुछ इस तरह से कोई ऐसी रिएक्शन जो होनी सेकंड ऑर्डर चाहिए, बट हमने कंसनट्रेशन एक रिएक्टेंट की इतनी ज़्यादा कर ली कि उसे फ़र्क ही नहीं पड़ा रेट से, ठीक है। तो ऐसी रिएक्शन को हमने क्या बोल दिया, first order reaction. I hope तुम्हें थोड़ा थोड़ा तो आइडिया लग ही गया होगा। अब एक बार एक, एक आध क्वेश्चन देख लेते हैं, तुम्हें थोड़ा सा और आइडिया लग जाएगा। एक न्यूमेरिकल देखते हैं, तुम्हें चीज़ें थोड़ी सी और अच्छे से समझ आऊँगी। बच्चों एक बात का याद रखना है, सूडो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है क्या? फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन ही तो है, है ना, कि फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन का एक टाइप है कि second order reaction first order की तरह बिहेव कर रही है, है ना। तो इधर हम फॉर्मूले सारे के सारे कौन से यूज़ करने वाले हैं, फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन वाले ही, ठीक है। तो क्वेश्चन देखो, तो देखो इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है, in a pseudo first order hydrolysis of an ester in water following result were obtained. कह रहे हैं कि हाइड्रोलिसिस ऑफ एस्टर हो रहा है और वो रिएक्शन कैसी है, सूडो फर्स्ट ऑर्डर, उसका कुछ रिजल्ट हम हम तुम्हें दे रहे हैं। तो देखो क्या डेटा प्रोवाइड करा है, जब टाइम है जीरो थर्टी सिक्सटी नाइन्टी तो एस्टर की concentration zero point five five, zero point three one, zero point one seven, zero point zero eight five है। यानी कि उस टाइम दिया है कि जैसे जैसे टाइम बढ़ रहा है तो एस्टर की कंसनट्रेशन घटती जा रही है। तो उन्होंने हमें क्या दिया बच्चों कि रिएक्टेंट की कंसनट्रेशन या एस्टर की कंसनट्रेशन समय के साथ घटती जा रही है जैसे जैसे टाइम बढ़ रहा है। अब पहले पार्ट में क्या बोल रहे हैं, calculate average rate of reaction between the interval thirty to sixty second. कह रहे हैं कि एवरेज रेट निकालो रिएक्शन का between thirty to sixty second. तो देखो किस तरह से निकाल लेते हैं। एवरेज रेट का फॉर्मूला बच्चों क्या होता है, चेंज इन कंसनट्रेशन अपॉन में चेंज इन टाइम। बच्चों ये देखो रिएक्टेंट डिक्रीज हो रहा है समय के साथ, रिएक्टेंट डिक्रीज हो रहा है तो क्या आएगा, आगे नेगेटिव साइन साइन आएगा, तुम्हें याद होगा, ठीक है। तो बस हमने क्या करा, C two minus C one divided by T two minus में टी वन। सी टू क्या हमारी फाइनल कंसनट्रेशन, फाइनल कंसनट्रेशन बच्चों टी टू पे क्या हो जाएगी zero point one seven, initial क्या हो जाएगी जीरो पॉइंट थ्री वन। तो हमने C two minus C one करा, टी टू हमारा फाइनल टाइम क्या हो जाएगा सिक्सटी, टी वन क्या हो जाएगा थर्टी। तो हमने कुछ भी नहीं करा, हमने बस फॉर्मूले में वैल्यू को पुट करा जीरो पॉइंट वन सेवन माइनस में zero point three one divided by sixty minus thirty. तो इधर से हमारा ऑलमोस्ट एवरेज रेट क्या आ गया बच्चों, four point six seven into में टेन की power minus three mole litre inverse second inverse, ठीक है। तो, तो इधर से हमारा एवरेज रेट क्या आ गया four point six seven into में टेन की power minus three mole litre inverse second inverse. तो इधर से हमारा सिंपली एवरेज रेट आ गया फॉर्मूले का यूज़ करके।
ठीक है। अब बच्चों अगले पार्ट में क्या बोल रहा है, calculate pseudo first order rate constant for hydrolysis of ester. कह रहे हैं कि रेट कांस्टेंट निकालो इस रिएक्शन के लिए। तो बच्चों देखो रेट कांस्टेंट का फॉर्मूला फर्स्ट ऑर्डर के लिए क्या होता था तुम्हें याद हो तो K is equal to two point three zero three divided by T into में लॉग ए नोट अपॉन में ए। के क्या है रेट कांस्टेंट, टी क्या है टाइम, ए नोट क्या है इनिशियल कंसंट्रेशन, ए क्या है रिमेनिंग कंसंट्रेशन, है ना। तो देखो बच्चों जब टाइम ज़ीरो है तो हमारी कंसंट्रेशन क्या है ज़ीरो पॉइंट फाइव फाइव, तो हमारी इनिशियल कंसंट्रेशन या ए नोट क्या हो गई ज़ीरो पॉइंट फाइव फाइव हो गई, ठीक है। तो बच्चों बहुत ही बढ़िया। अब देखो अब बच्चों जब टाइम ज़ीरो है, जब टाइम ज़ीरो है तो उस टाइम पे रेट कांस्टेंट तो ज़ीरो ही रहेगा, क्योंकि देखो जब टाइम ज़ीरो हो गया तो उस टाइम पे तो रेट कांस्टेंट ज़ीरो होगा, तो इसलिए इस वैल्यू के लिए तो रेट कांस्टेंट के ज़ीरो हो गया। अब बच्चों एक एक करके इन तीनों के लिए निकाल लेते हैं। अब बच्चों देखो जब टाइम थर्टी है, इनिशियल कंसनट्रेशन कितनी है ज़ीरो पॉइंट फाइव फाइव और रिमेनिंग कंसनट्रेशन कितनी है ज़ीरो पॉइंट थ्री वन। तो इधर से हमने फॉर्मूले में पुट करा तो इधर से हमारा के वन क्या आ गया वन पॉइंट नाइन वन इंटू में टेन के power minus two second inverse. Similarly K two निकाल लेते हैं, जब टाइम सिक्सटी सेकंड है, रिमेनिंग कंसनट्रेशन है ज़ीरो पॉइंट वन सेवन। जब वैल्यू वैल्यू पुट करी तो इधर से हमारा रेट कांस्टेंट ऑलमोस्ट कितना आ गया वन पॉइंट नाइन सिक्स इंटू में टेन के power minus two second inverse. Similarly rate constant third के लिए निकाल लेते हैं, जब टाइम नाइन्टी सेकंड है, रिमेनिंग कंसनट्रेशन है zero point zero eight five, initial concentration तो ज़ीरो पॉइंट फाइव फाइव है। जब इस सब वैल्यू को पुट करा तो इधर से बच्चों हमारा के थ्री क्या आ गया two point zero seven into में टेन के पावर माइनस टू सेकेंड इनवर्स। तो इधर से हमारे पास अलग अलग रेट कांस्टेंट आ गए, इनकी वैल्यू ऑलमोस्ट सेम है। तो क्यों ना बच्चों एवरेज रेट कांस्टेंट निकालें। एवरेज कैसे निकालते हैं कि तीनों को ऐड करो divided by total number of atom, है ना। तो बच्चों इधर रेट कांस्टेंट कितने हैं तीन, के वन प्लस में के टू प्लस में के थ्री हो जाएगा, डिवाइडेड बाई थ्री कर दो। तो इन सब वैल्यू को जो हमने ऐड करा डिवाइडेड बाई थ्री करा तो हमारा एवरेज रेट कितना आ गया बच्चों, एवरेज रेट कांस्टेंट कितना आ गया बच्चों वन पॉइंट नाइन एट इंटू में टेन के power minus two second inverse. Simple, I hope तुम्हें समझ आ ही गया होगा। तो बच्चों मैं एक क्वेश्चन अटैच कर रहा हूँ, प्लीज़ उसे करने का ट्राई करना। अगर कोई भी डाउट होता है तो पूछ लेना। और बच्चों तुम्हें कोई भी टॉपिक के नियर बाई क्वेश्चन मिला करें तो उन्हें तुम मस्ट मस्ट ट्राई किया करो, अगर डाउट होता है तो पूछ लिया करो, ठीक है बच्चों। एक क्वेश्चन अटैच कर रहा हूँ, सॉल्व कर लेना, ठीक है। Thank you so much, see you in next lecture.